हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel one exam study platform पे। मैं दीर्घा स्वागत करती हूँ आप सभी का। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि आपकी जो CTET की सेकंड फेज़ का एग्ज़ाम है वो आपका 9 जनवरी से स्टार्ट होने वाला है, जिसे कि आपके पास सिर्फ एक दिन का समय बचा हुआ है। तो इन कम दिनों में हमें क्या करना है, हमें ज़्यादा से ज़्यादा आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है, मॉक टेस्ट देना है, ठीक है। इसी के साथ आपने जो कुछ भी अपने नोट्स वगैरह लिख रखे हैं आप लोग उनका रिवीजन करिए। अब नई चीज़ों के पीछे बिल्कुल भी मत भागिएगा। जितना आप लोगों ने अभी तक लिखा हुआ है अपने नोट्स में, तो वो सारे ही नोट्स को एकदम अच्छे से पॉइंट टू पॉइंट क्लियर करिएगा, नए के पीछे बिल्कुल भी नहीं भागना, ठीक है, जैसे कि मैंने आपको बताया भी है। तो यहाँ पे आज की क्लास में हम पर्यावरण अध्ययन से रिलेटेड पंद्रह क्वेश्चंस रखे जो कि आपके आने वाले CTET के एग्जाम में काफ़ी हेल्प करेंगे, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि आज की क्लास जो है वो आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। तो जितने भी साथी चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं वो सभी लोग एक बार चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर देंगे, ताकि आने वाले जितने भी वीडियोज़ हैं उन सभी का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आप सभी लोग टाइम से क्लास में जुड़ जाएं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी क्लास को और पहला क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, एस्किमो लोगों का ग्रीष्मकालीन निवास गृह क्या कहलाता है? विकल्प क्या दे रखे हैं, क्रॉल, इग्लू, ट्यूपिक, इनमें से कोई नहीं। ये देखिए जितने भी क्वेश्चंस हैं आप सभी के, आज की क्लास में आप सभी लोगों को न्यू क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे जो कि आपके CTET की परीक्षा में पूछे गए हैं, ठीक है। तो किसी को भी घबराने की ज़रूरत नहीं है कि ये क्वेश्चन जो है ये आपके बाहर से पूछे गए हैं ना, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये सभी आपके एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन हैं और सभी साथी कूट में आंसर करेंगे, कोई भी इस तरफ से आंसर नहीं करेगा, ठीक है ना। इस साइड से कोई भी साथी आंसर को नहीं टिक करेंगे, सभी लोग कूट में आंसर देंगे, क्योंकि आप लोगों को पता है कि आपका जो पेपर है CTET का वो इस बार कूट में ही आने वाला है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर बात किसकी की गई थी, एस्किमो जो जनजाति है हमारी, इसका जो ग्रीष्मकालीन निवास गृह है वो क्या कहलाता है, वो कहलाता है ट्यूपिक, ठीक। तो आंसर हमारा क्या बनेगा यहाँ पर, तीसरा वाला बन जाएगा, जो कि हमारा सीरियल से सेकंड नंबर पर दिया गया है, ठीक है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर टू देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है, साइलेंट वैली के चर्चित होने का क्या कारण है? जैव विविधता अधिक है वहां पर, या फिर घनी आबादी ज्यादा है, विरल आबादी है, या फिर इनमें से कोई नहीं। सभी लोग क्वेश्चन नंबर टू के लिए आंसर करेंगे। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर क्या बनेगा, ये बन जाएगा जैव विविधता, ठीक है। तो आप सभी लोगों को पता है जो आपकी साइलेंट वैली है इसके अंदर सबसे ज्यादा जो है वो जैव विविधता पाई गई है, ठीक है। बात करते हैं साइलेंट वैली स्थित कहाँ पर है, तो ये आपके केरल में स्थित है, है ना। तो आंसर हमारा यहाँ पर क्या बनेगा, ये पहला वाला बन जाएगा कूट में, है ना।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए क्या कह रहा है यहाँ पर, ओरण किसे कहते हैं? विकल्प दे रखा है पवित्र जंतु को, पवित्र पादप को, पवित्र पर्वत को या फिर पवित्र वन को। तो देखिए यहाँ पर आंसर हमारा क्या बनेगा, ये बन जाएगा पवित्र वन को, जो कि हमारा सीरियल से सेकंड नंबर पर दिया गया है, ठीक है ना। तो ओरण किसे कहते हैं? तो ओरण जो है वो पवित्र वनों को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए क्या कह रहा है यहाँ पर, एस्किमो लोगों का टुंड्रा क्षेत्र में वनों के टुकड़े की सहायता से बनाए गए अर्ध गोलाकार आवासों को क्या कहा जाता है? विकल्प क्या दे रखे हैं यहाँ पर, ट्यूपिक, क्रॉल, इग्लू, युर्त। आप सभी लोगों को क्वेश्चन को बहुत ही अच्छे से पढ़ करके आंसर देना है ना। देखिए आप लोगों को CTET जो है वो किस किस तरह से घुमा करके क्वेश्चन पूछता है। तो यहाँ पर जो आंसर बनेगा हमारा वो क्या बन जाएगा, ये जो अर्ध गोलाकार घर होते हैं आप लोगों ने देखा होगा, जो इग्लू के घर होते हैं वो कुछ इस टाइप से होते हैं, छोटा सा ऐसे रहता है, बाकी इसमें जो है ऐसे छोटे-छोटे आइस के क्यूब्स वगैरह लगे होते हैं ना। आप लोगों ने देखा भी होगा जो इग्लू के घर होते हैं, यानी कि जो एस्किमो जनजाति होती है उनके जो घर होते हैं वो क्या कहलाते हैं, इग्लू कहलाते हैं, ठीक है। तो आंसर हमारा यहाँ पर क्या बनेगा, ये तीसरा वाला बन जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है, कह रहा है कि मिजोरम में की जाने वाली झूम खेती के विषय में निम्नलिखित कथनों का अध्ययन कीजिए, यानी कि हमें सही कथन चुनना है, ठीक है। विकल्प क्या दिए गए यहाँ पर, एक फसल को काटने के पश्चात भूमि को कुछ वर्षों तक खुला छोड़ देते हैं, इस भूमि पर उगने वाले बांस और खरपतवार को काटकर जला दिया जाता है, बीज बोने से पहले भूमि की गहरी जुताई की जाती है, या फिर आवश्यकता अनुसार रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों का उपयोग भी किया जाता है। अब आप लोगों को क्वेश्चन नंबर फाइव के लिए आंसर करना है, जल्दी से आंसर करेंगे सभी लोग। तो देखिए अगर हम बात करते हैं मिजोरम के अंदर जो खेती की जाती है वो होती है आपकी झूम खेती। इसी के साथ इस झूम खेती में फसल को कटने के पश्चात भूमि को कुछ वर्षों के लिए खुला छोड़ देते हैं, यानी कि उसके अंदर कोई भी फसल नहीं बोई जाती है। तो ये बात यहाँ पर हमारी सही दे रखी गई है। अगला कह रहा है कि इस भूमि पर उगने वाले बांस और खरपतवार को काटकर जला दिया जाता है, ये बात भी बिल्कुल सही है। अगला कह रहा है कि बीज बोने से पहले भूमि की गहरी जुताई की जाती है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि जो वहाँ की भूमि होती बस उसे हाथ से जो है वो या फिर पैरों के द्वारा उसे हल्का सा खुरेद दिया जाता है ना, बस ऐसे नॉर्मली ऊपर से उसे हल्का हल्का कर देते हैं। तो ये पॉइंट यहाँ पर गलत दे रखा है। आवश्यकता अनुसार रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों का उपयोग भी किया जाता है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है वहाँ पर, ठीक है। तो आंसर हमारा क्या बनेगा, ये पहला और जो दूसरा वाला विकल्प है ये दोनों के दोनों सही दे रखे हैं, ठीक है। आंसर हमारा क्या बनेगा, पहला और दूसरा।
मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कह रहा है question number six, Mount Everest एक भाग है, कहाँ का है? तिब्बत का है, नेपाल का है, भारत का है या फिर म्यांमार का है? जल्दी से आंसर करेंगे सभी लोग, बहुत ही इजी क्वेश्चन है जो कि आपका CTET की परीक्षा में पूछा गया है ना। तो देखिए यहाँ पर हमारा आंसर क्या बनेगा, ये बन जाएगा हमारा नेपाल का, है ना, जो कि हमारा सीरियल से पहले नंबर पर दिया गया है। अगर हम बात करते हैं इसकी ऊंचाई क्या है, तो इसकी ऊंचाई जो एनसीईआरटी में दी गई है वो नवासी सौ मीटर दी गई है ना। क्या दे रखी गई है? नवासी सौ मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है, रेखा की माँ डैश के लिए रोजाना तालाब से लाए पानी में फिटकरी डालती है, किस लिए डालती है? विकल्प क्या दे रखे हैं? कठोर जल को मृदु जल में परिवर्तित करने, पानी को रंग रहित करने, हल्के निलंबित अपद्रव्यों को अवसादित करने, पानी में मौजूद रोगाणुओं को खत्म करने। सभी लोग आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन के लिए, बताएंगे इसका सही आंसर क्या बनेगा। तो देखिए जब हम लोग तालाब से पानी खींचते हैं या फिर कुएं से पानी को खींच करके भरते हैं तो उसके अंदर फिटकरी इसलिए डाली जाती है क्योंकि जो आपके जल होता है उसके अंदर जितने भी निलंबित अपद्रव्य जो होते हैं उनको अवसादित करने के लिए उसके अंदर फिटकरी का प्रयोग किया जाता है। तो आंसर हमारा यहाँ पर तीसरा वाला सही है जो कि हमें कोट में देना था, जो कि पहले नंबर पर हमारा दिया गया है ना। इसी के साथ अगर आप लोगों को क्लास पसंद आती है तो प्लीज़ क्लास को लाइक कर दिया करिए। इसी के साथ चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दिया करिए, ताकि आने वाली जितनी भी वीडियोज़ हैं, और अभी आपका पता है कि जो CTET का पेपर है वो नौ दिसंबर से स्टार्ट होने वाला है, तो उसमें आपको इस चैनल पर ऑथेंटिक एकदम एक्सप्लेनेशन के साथ आपको पता चलेगा कि आपके CTET की परीक्षा में ईवीएस और सीडीपी से रिलेटेड कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। आपको यहाँ पर इस चैनल पर एकदम ऑथेंटिक न्यूज़ बताई जाएगी, कोई भी फेक न्यूज़ नहीं दी जाएगी, ठीक है ना। तो हम लोग एनालिसिस करेंगे एकदम ऑथेंटिक चीज़ों का, है ना। तो आप सभी लोगों को इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर देना है, ठीक है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है, महासागर की औसत लवणता कितनी होती है? विकल्प दे रखे हैं पैंतीस भाग प्रति हजार ग्राम, पैंसठ भाग प्रति हजार ग्राम, पचपन भाग प्रति हजार ग्राम या फिर पैंतालीस भाग प्रति हजार ग्राम। सभी लोग आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर एट के लिए।
तो आंसर हमारा यहाँ पर क्या बनेगा? ये बन जाएगा पैंतीस भाग प्रति हजार ग्राम, ठीक है। पहला वाला सही हो जाएगा जो कि सीरियल से हमारा तीसरे नंबर पर दिया गया, ठीक है। आप लोग एक चीज़ और याद रखिएगा, प्लीज़ कूट में कोई भी आंसर गलत नहीं करेगा, ठीक है ना। सभी लोग अच्छे से पढ़ करके कूट में तभी आंसर करेंगे। बहुत लोगों को कंफ्यूजन होती है कि कूट में आंसर कैसे करना है, तो एक बार हम आप लोगों को फिर से बता देते हैं जितने भी नए साथी आए हैं। देखिए, अगर आपका आंसर पहला सही होता है तो हमें क्या करना है, जैसे कि यहाँ पर पहला सही हुआ तो हमें कूट की तरफ जा करके वही नंबर देखना है कि वो नंबर हमारा कहाँ पर दिया गया है। तो जैसे कि जो आपका पहला नंबर था ये आपका कूट में यानी कि वन टू थ्री फोर जो कि सीरियल से हमारा तीसरे नंबर पर दिया गया, ठीक है। कोई भी सीरियल में आकर के आंसर टिक नहीं करेगा ऐसे करके, ठीक है। अगर आप लोगों ने ऐसे किया तो आंसर आपका गलत हो जाएगा, ठीक है ना। हमें जहां पर जो नंबर दिया रहता है हमें वो आंसर वहीं पे करना होगा, ठीक है ना। तो इस चीज़ में आप लोगों को कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है। बस हमें अपना नंबर पकड़ना है, चाहे वो वन दिया हो, टू दिया हो, थ्री दिया हो या फिर फोर दिया हो, जो भी हमारा आंसर सही होगा बस वही आंसर उठा करके हमें कूट में टिक कर देना है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है कि मृत सागर क्या है। आप लोगों ने पढ़ा होगा डेड सी के बारे में जो कि एनसीईआरटी में बताया गया है। कह रहा है कि ऐसा सागर जो सभी महासागरों व सागरों से ज़्यादा नमकीन है, ऐसा सागर जिसमें जहाज चलाना खतरनाक होता है, ऐसा सागर जिसका पानी जहरीला होता है, या फिर ऐसा सागर जिसमें ज्वार भाटे बहुत तीव्र गति से आते हैं। सभी लोग आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन के लिए कि आपके जो डेड सी होते हैं वो क्या हैं। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर क्या बनेगा, ऐसा सागर जो सभी महासागरों या जितने भी आपके सागर होते हैं उनसे ज़्यादा नमकीन होता है, ठीक है। तो आंसर हमारा क्या बनेगा यहाँ पर, पहला वाला बन जाएगा। इसी के साथ अगर हम बात करते हैं डेड सी की, तो आप सभी लोगों को पता है इसके अंदर लवणता इतनी ज़्यादा होती है कि व्यक्ति इसके ऊपर जो है वो लेट करके न्यूज़पेपर वगैरह पढ़ सकता है ना, वो डूबेगा नहीं इसके अंदर। आप लोगों ने देखा भी होगा एनसीईआरटी में आपका इमेज वगैरह भी वहां पर बनी हुई दिखाई गई है, ठीक है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए क्या कह रहा है, पोटेशियम परमैंगनेट जल को क्या करते हैं। कह रहा है दुर्गंध मुक्त बनाता है, स्वादिष्ट बनाता है, पारदर्शक बनाता है या फिर कीटाणु रहित बना देता है। सभी लोग आंसर करेंगे जल्दी से। तो देखिए अगर हम बात आती है पोटेशियम परमैंगनेट की, तो ये जो होता है जितने भी आपके कीटाणु होते हैं, ये उनको जल के अंदर मार देता है ना। तो आंसर हमारा यहाँ पर क्या बनेगा, ये कीटाणु ये कीटाणु रहित बना देता है, ठीक है। तो फोर हमारा सही हो जाएगा, जो कि सीरियल से हमारा पहले नंबर पर दिया गया है, ठीक है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए क्या कह रहा है यहाँ पर। एक किसान दानों को भूसे से अलग करना चाहता है, जिस प्रकार से यह किया जा सकता है वह क्या कहलाती है, यानी कि वो विधि कौन सी कहलाती है। विकल्प दे रखा है फसल की कटाई, थ्रेसिंग, हस्तचयन या फिर निष्पावन। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या बनेगा, ये बन जाएगा चौथा वाला, है ना, जो कि हमारा कोर्ट में हमें आंसर बताना, जो कि सीरियल से तीसरे नंबर पर दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, हम प्रतिदिन के भोजन में जो कार्बोहाइड्रेट्स लेते हैं वह निम्न है, जैसे कि आपका चावल हो गया और गेहूं हो गया। अब कह रहा है कि चावल व गेहूं में कार्बोहाइड्रेट किस रूप में विद्यमान रहता है। आप सभी को पता है कि चावल के अंदर कार्बोहाइड्रेट होता है, गेहूं के अंदर भी कार्बोहाइड्रेट होता है। इसी के साथ अगर हम आलू की बात करते हैं तो आलू के अंदर भी कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा होता है। तो ये जो कार्बोहाइड्रेट होता है ये सबसे ज़्यादा किस रूप में विद्यमान रहता है इन चीज़ों के अंदर। विकल्प दे रखे हैं वसा, ग्लूकोज, स्टार्च या फिर विटामिन। आंसर करेंगे सभी लोग कोड की तरफ से, ठीक है, कोई भी इधर से आंसर नहीं करेगा, मैंने कई बार बोला है ना, तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान में रखिएगा, कोई भी इस तरफ से आंसर नहीं करेगा, सभी लोग कोट में आंसर करेंगे अपना, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या बनेगा, जो आपका कार्बोहाइड्रेट होता है ये स्टार्च के रूप में विद्यमान रहता है, ठीक है। तो आंसर क्या बनेगा यहाँ पर, तीसरा वाला बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निम्नलिखित में से हमारे देश के किस राज्य के अधिकतर लोग नारियल के तेल में पकी हुई समुद्री मछली खाना पसंद करते हैं। विकल्प दे रखा है गोवा, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल और बिहार। आंसर करेंगे सभी लोग क्वेश्चन नंबर थर्टीन के लिए। इसी के साथ सभी लोग एक बार क्लास को लाइक करके शेयर कर देंगे और भी लोगों तक, ताकि और भी लोग जो है वो आपके साथ जुड़ सके, है ना। तो जल्दी से एक बार क्लास को शेयर करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारा आंसर क्या बनेगा, ये बन जाएगा पहला वाला, है ना, गोवा, जो कि दूसरे नंबर पर हमारा आंसर बना है। इसी के साथ अगर हम बात करते हैं जम्मू कश्मीर के बारे में, तो आप सभी लोगों को पता है कि वहाँ के लोगों को जो आपका मस्टर्ड ऑयल होता है, यानी कि जिसे हम लोग सरसों का तेल बोलते हैं, उसके अंदर वहाँ पे लोग फ्राई फिश खाना पसंद करते हैं ना। सरसों के तेल में जो तली हुई मछली है वो कश्मीर के लोगों को खाना पसंद होता है। इसी के साथ अगर हम बात कर लेते हैं थोड़ा सा बिहार के बारे में, तो बिहार के बारे में हमें क्या याद रखना है कि यहाँ पर आपकी एक मधुबनी चित्रकारी है जो कि काफ़ी फेमस है, जो कि आपके 28 दिसंबर को जो आपका पेपर हुआ था उसके अंदर इससे क्वेश्चन पूछा गया है। इसी के साथ हमें और क्या याद रखना है बिहार में, यही बिहार में ही आपका मधुमक्खी पालन सबसे ज़्यादा किया जाता है। और अगर हम बात करते हैं मधुमक्खी पालन का सबसे अच्छा समय कौन सा बताया गया हमारा एनसीईआरटी में, तो वो है आपका अक्टूबर से लेकर के दिसंबर तक, है ना। और क्या बात याद रखनी है हमें यहाँ पर कि जो आपका फरवरी के सीजन में वहाँ पर जो लीची के फूल होते हैं वो सबसे ज़्यादा खिलते हैं ना। तो हमें क्या याद रखना है कि फरवरी के महीने में वहाँ पर जो लीची के फूल होते हैं वो सबसे ज़्यादा खिलते हैं। तो इतनी चीज़ें जो है वो आपको बिहार के बारे में ये तीन चीज़ें ज़रूर याद रखनी है, इन्हीं से आपका क्वेश्चन बनेगा, ठीक है ना। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कह रहे हैं कि पश्मीना शॉल को तैयार करने में कितने घंटे का समय लगता है। विकल्प दे रखे हैं 240 घंटे, 230 घंटे, 236 घंटे या फिर 250 घंटे। सभी लोग आंसर करिएगा क्वेश्चन नंबर 14 के लिए। तो आंसर क्या बनेगा यहाँ पर हमारा चौथा वाला, यानी कि 250 घंटे, ठीक है, जो कि कूट में हमारा दूसरे नंबर पर दिया गया है। मूव करते हैं आज के लास्ट क्वेश्चन की तरफ। कह रहा है कि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है, विलुप्त जाति है, दुर्लभ जाति है या फिर संकटग्रस्त जाति है। चौथा कह रहा है इनमें से कोई नहीं। तो आंसर क्या बनेगा हमारा यहाँ पर, ये बन जाएगा संकटग्रस्त जाति है। जो आपका ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है ये संकटग्रस्त जाति के अंदर रखा गया है। तो आंसर यहाँ पर कोड में बनेगा तीसरा वाला, ठीक है। अब यहाँ से स्टार्ट होते हैं हमारे बाल विकास के क्वेश्चन, जो कि 10 क्वेश्चन है, सेलेक्टेड क्वेश्चन है, जो कि आपके CTET की परीक्षा में हर शिफ्ट में सबसे ज़्यादा पूछे गए हैं, ठीक है। तो वही क्वेश्चन यहाँ पर रखे गए हैं। तो ये क्लास आपकी बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है, ठीक है, और आप सभी लोगों को ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छे से याद रखने हैं। तो देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, किसी वस्तु के स्थायित्व की अवधारणा पियाजे के विकास के डैश चरण में प्राप्त हो जाती है। आप सभी को पता है कि जीन पियाजे ने जो अपना संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया था उसके अंदर उन्होंने कई सारी स्टेजेस स्टेजेस बताई थी, है ना। तो चार स्टेजेस थी उनकी। तो उन्होंने किसके अंदर ये बात बोली थी कि जो वस्तु स्थायित्व है ये अवधारणा उसके अंदर पाई जाती है। विकल्प दे रखे हैं पूर्व परिचालन, संवेदी गामक, मूर्त परिचालन या फिर इनमें से सभी। आप लोगों को आंसर करना है क्वेश्चन नंबर वन के लिए। तो आंसर क्या बनेगा हमारा, जो वस्तु स्थायित्व है ये बच्चे के अंदर जब आपकी संवेदी गामक अवस्था जो होती है ये उसके अंदर प्राप्त हो जाती है। तो आंसर क्या बनेगा यहाँ पर, दूसरा वाला बन जाएगा, ठीक है।
मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर टू देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है। पियाजे तथा वाइगोत्स्की के अनुसार एक रचनात्मक कक्षा कक्ष में अधिगम डैश क्या होता है? कह रहा है कि शिक्षक द्वारा लिखवाया जाता है तथा शिक्षार्थी निष्क्रिय प्राप्त करता होते हैं। तो आप सभी लोगों को पता है बच्चे जिज्ञासु होते हैं, वो कभी भी निष्क्रिय होकर के नहीं काम करते हैं ना। तो ये बात तो यहाँ पर गलत दे रखी गई है। अगला कह रहा है कि उद्दीपक तथा अनुक्रिया के जोड़ से होता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। शिक्षक द्वारा पुनर्बलन किया जाना है, जरूरी नहीं होता है। शिक्षार्थियों द्वारा स्वयं सृजित किया जाता है, एकदम सही है, जो एक सक्रिय भूमिका निभाते हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले ऑप्शन में बताया कि बच्चे जो होते हैं वो जिज्ञासु होते हैं, वो किसी भी चीज़ को करने के प्रति बहुत ही उत्सुक होते हैं। तो यहाँ पर बच्चे जो होंगे वो अपनी सक्रिय भूमिका निभाएंगे। तो आंसर क्या बनेगा यहाँ पर, चौथा वाला सही हो जाएगा, जो कि हमारा तीसरे नंबर पर दिया गया है, ठीक है। I hope आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए क्या कह रहा है यहाँ पर कि कोहलबर्ग के नैतिक विकास सिद्धांत में दूसरे स्तर पारंपरिक नैतिकता की तीसरी अवस्था को क्या कहा जाता है। अब आप सभी को पता है कि कोहलबर्ग ने जो नैतिक विकास का सिद्धांत दिया था उसके अंदर दूसरा यानी कि जो आपका पारंपरिक स्तर था उसके अंदर नैतिकता की तीसरी अवस्था को क्या कहा है उन्होंने। कह रहे हैं कि कानून और आदेश पालन अभिविन्यास, सामाजिक समझौते और व्यक्तिगत आधार विन्यास, आज्ञा पालन और दंड अभिविन्यास, या फिर अच्छा लड़का अच्छी लड़की अभिविन्यास। तो देखिए अगर हम बात करते हैं कोहलबर्ग की, तो आप सभी लोगों को पता है कोहलबर्ग के बारे में, इन्होंने नैतिक विकास का सिद्धांत दिया था। इसी के साथ इन्होंने तीन स्टेजेस बताई थी, जिसके अंदर जो सब स्टेजेस थी वो थी छः। और बात किसकी की गई है यहाँ पर, दूसरे वाली स्टेजेस की, जिसके अंदर जो तीसरी अवस्था होगी उसे कहेंगे हम लोग अच्छा लड़का अच्छी लड़की अभिविन्यास, है ना, good boy good girl orientation, है ना, जैसे कि आप सभी लोगों ने पढ़ भी रखा होगा। तो आंसर यहाँ पर क्या बनेगा, ये चौथा वाला बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए क्या कह रहा है, मौखिक संवाद जो बच्चे अपने आप से करते हैं उन्हें लेव वाइगोत्स्की क्या कहते हैं। विकल्प दे रखा है समस्यात्मक वार्ता, अहम केंद्रित वार्ता, भ्रांति वार्ता या फिर व्यक्तिगत वार्ता, जिसे हम लोग प्राइवेट स्पीच कहते हैं, ठीक है। अब सभी लोग बताएंगे आंसर क्या सही बनेगा हमारा क्वेश्चन नंबर फोर के लिए। इसी के साथ सभी लोग एक बार क्लास को लाइक कर देंगे और लोगों तक शेयर भी करेंगे, है ना। तो देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है, मौखिक संवाद जो बच्चे अपने आप से करते हैं, तो बच्चा जब अपने आप से चीजों को बोलेगा तो वो क्या हो जाएगा, प्राइवेट स्पीच हो जाएगी, जो कि लेव वाइगोत्स्की के बारे में कहा गया है। लेव वाइगोत्स्की ने क्या कहा है कि बच्चा जो भी अपने मन में बोलता है, यानी कि आप लोगों ने देखा होगा बच्चे अपने आप से बातें करते रहते हैं ना, ये हमारा नहीं है, ये उसका है, ये मेरी डॉल है, ये मेरी नहीं है, तो ऐसा करके जब बच्चे अपने आप से स्वयं से बातें करते हैं तो ये जो होती है ये प्राइवेट स्पीच के अंतर्गत आती है, जिसे हम लोग हिंदी में व्यक्तिगत वार्ता कहते हैं। तो आंसर क्या बनेगा हमारा यहाँ पर? फोर्थ वाला बन जाएगा। इसी के साथ अगर हम अहम केंद्रित वार्ता की बात करते हैं तो ये किसने कहा है? तो ये कहा है आपके जीन पियाजे ने, है ना। किसने कहा है? जीन पियाजे ने। तो इससे भी रिलेटेड आपसे क्वेश्चन बनेगा। तो वहां पर आपको क्या दे रखा, अगर जीन पियाजे वहां पर अगर आपको लिख के देता है तो आप सभी को अहम केंद्रित वार्ता लगाना है। अगर लेव वाइगोत्स्की के बारे में पूछता है तो लेव वाइगोत्स्की ने क्या कहा है? उसे कहा है व्यक्तिगत वार्ता, ठीक है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए क्या कह रहा है यहाँ पर। कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी लॉरेंस कोहलबर्ग के द्वारा प्रस्तावित नैतिक विकास की एक अवस्था है? विकल्प क्या दिए गए हैं? मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, उद्योग बनाम अधीनता अवस्था, प्रसुप्ति अवस्था या फिर सामाजिक अनुबंध अभिविन्यास। सभी लोग आंसर करेंगे, जिसने भी लॉरेंस कोहलबर्ग के बारे में अच्छे से पढ़ रखा होगा उन्हें इस क्वेश्चन का आंसर जरूर पता होगा, है ना। और आप सभी लोगों को पता है कि आपके जो CTET की परीक्षा होती है इसके अंदर लॉरेंस कोहलबर्ग, जीन पियाजे, वाइगोत्स्की, इन सभी से बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, है ना। तो इन सभी मनोवैज्ञानिकों के बारे में हमें अच्छे से पढ़ करके जाना है अपनी परीक्षा में, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हमारा आंसर क्या बनेगा। पहले तो हम आंसर की बात करते हैं, तो आंसर बनेगा हमारा चौथा वाला, ठीक है, सामाजिक अनुबंध अभिविन्यास, जो कि हमारा सीरियल से पहले नंबर पर दिया गया है। अब अगर हम बात करते हैं मूर्त संक्रियात्मक अवस्था की, तो आप सभी को पता है ये जो अवस्था दी थी किसने दी थी? जीन पियाजे के द्वारा दी गई थी, है ना। किसके द्वारा दी गई थी? जीन पियाजे के द्वारा। अगर हम बात करते हैं उद्योग बनाम अधीनता अवस्था की, ये किसने दी थी? तो ये दी थी एरिक्सन महोदय ने। किसने दी थी? एरिक्सन महोदय ने दी थी। आप सभी लोगों ने पढ़ भी रखा होगा एरिक्सन के बारे में। अगर हम बात करते हैं प्रसुप्ति अवस्था के बारे में, ये किसने बताया था? तो ये बताया था सिगमंड फ्रॉयड ने। किसने बताया था? सिगमंड फ्रॉयड ने। तो मैंने आपके सारे ऑप्शन क्लियर कर दिए, ठीक है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कह रहा है कि एक रचनावादी कक्षा में निम्न में से किस पर महत्व दिया जाना चाहिए? यानी कि जो आपकी एक रचनावादी कक्षा होगी उसके अंदर किस चीज पर महत्व दिया जाना चाहिए? कह रहा है कि एक आयामी मूल्यांकन पर, मानकीकृत एवं एक समान मूल्यांकन पर, या फिर संकलनात्मक मूल्यांकन पर। चौथा कह रहा है कि संरचनात्मक मूल्यांकन पर। सभी लोग आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स के लिए, कोई भी गलत आंसर नहीं करेगा, ठीक है ना।
तो आंसर हमारा यहाँ पर क्या बनेगा? ये बन जाएगा संरचनात्मक मूल्यांकन, है ना। आप सभी लोगों को पता है कि जो एक रचनावादी कक्षा होती है उसके अंदर जिस पर सबसे ज्यादा जोर दिया जाता है वो होता है आप सभी का फॉर्मेटिव असेसमेंट, है ना, यानी कि रचनात्मक मूल्यांकन। तो आंसर क्या बनेगा हमारा यहाँ पर? ये फोर्थ वाला बन जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा अध्यापक द्वारा इसके फोल्डिंग का उदाहरण नहीं है? अब हमें क्या बताना है कि इसके फोल्डिंग का उदाहरण नहीं माना गया है, उसके बारे में हमें बताना है। विकल्प क्या दिए गए? इशारे व संकेत, अनुकरण के लिए कौशलों का प्रदर्शन, रटना या फिर सहपाठियों संग साझा शिक्षण। आंसर करेंगे सभी लोग क्वेश्चन नंबर सेवन के लिए। इसी के साथ अगर क्लास पसंद आती है तो प्लीज आप सभी लोग एक बार क्लास को लाइक कर दीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर आंसर क्या बनेगा, किसकी बात हो रही है? स्कैफोल्डिंग, यानी कि जिसे हम लोग क्या कहते हैं, पाण भी कहते हैं और क्या कहते हैं, इसे ढांचा भी कहा जाता है ना। आपको कुछ भी लिखा हुआ मिल सकता है, जरूरी नहीं है कि आपको स्कैफोल्डिंग ही वहां पर लिखा हो, ठीक है। तो इन दोनों वर्ड को भी आप लोगों को ध्यान में रखना होगा। तो यहाँ पर जो उदाहरण नहीं है वो होगा हमारा रटना, है ना। बाकी इशारे और संकेत, अनुकरण के लिए कौशलों का प्रदर्शन, सहपाठियों संग साझा शिक्षण, ठीक है, ये सारे सही है, लेकिन जो आपका तीसरा वाला है ये गलत दे रखा है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट देखिए क्या कह रहा है यहाँ पर, कह रहा है कि जीन पियाजे के सिद्धांत में वर्तमान स्कीमा द्वारा परिवेश को समझ पाने की असमर्थता के कारण एक नए स्कीमा की रचना करना क्या कहलाता है। आप सभी लोगों ने जीन पियाजे के बारे में पढ़ रखा होगा और मैंने ये क्वेश्चन आपको और मैंने ये क्वेश्चन आप सभी लोगों को करवा भी रखा है। इससे पहले दो बार मैंने इस क्वेश्चन को करवाया है। विकल्प यहाँ पर क्या दे रखे गए हैं? अनुकूलन, समायोजन, संगठन या फिर आत्मसातीकरण। और इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है, ठीक है। और सभी लोग कोड की तरफ से आंसर देंगे, ठीक है ना, कोई भी गलत आंसर नहीं देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर नाइन कि कोई पांच साल की लड़की एक टी शर्ट को तह करते समय अपने आप से बात करती है। लड़की द्वारा प्रदर्शित व्यवहार के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? अब देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है, कौन सा कथन सही है। चलिए देखते हैं कौन सा कथन सही बनेगा। कह रहा है कि जीन पियाजे और लेव वाइगोत्स्की की व्याख्या बच्चे के द्वारा अपनी माँ के अनुकरण के रूप में करेंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, जैसा माँ करेगी वैसा नहीं होगा।
अगला कह रहा है, जीन पियाजे इसकी व्याख्या सामाजिक अन्योन क्रिया के रूप में करेगा। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जीन पियाजे ने कहीं पे भी सामाजिक की बात ही नहीं की है ना। और लेव वाइगोत्स्की इसकी खोजबीन करेगा, खोजबीन की बात लेव वाइगोत्स्की ने नहीं की है। अगला कह रहा है कि जीन पियाजे इसे अहम केंद्रित भाषा कहेगा। बिल्कुल, जैसा कि मैंने आपको अभी कुछ देर पहले एक क्वेश्चन कराया था कि जीन पियाजे जो खुद से बात करते हुए चीजों को क्या कहते हैं, अहम केंद्रित वार्ता कहते हैं। इसी के साथ जो लेव वाइगोत्स्की होते हैं, इन्होंने क्या कहा है कि इसकी व्याख्या बच्चे के द्वारा निजी भाषा यानी कि प्राइवेट स्पीच से अपनी क्रियाओं को नियमित करने के प्रयासों के रूप में करेगा। तो ये विकल्प यहाँ पर देखिए एकदम सही दे रखा गया है ना। चौथा क्या कह रहा है कि जीन पियाजे और लेव वाइगोत्स्की इसकी व्याख्या बच्चे के परिवारों की अहम केंद्रित प्रकृति के रूप में करेंगे। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, यानी कि जो हमारा सही आंसर बनेगा वो तीसरा वाला बन जाएगा। और अब सभी लोगों को पता चल गया होगा कि जीन पियाजे का अहम केंद्रित और लेव वाइगोत्स्की का प्राइवेट स्पीच, इन दोनों से क्वेश्चन हर बार बना है, ठीक है। अगर आप लोग अपना नंबर मिस नहीं करना चाहते हैं तो ये दोनों पॉइंट्स को बहुत ही अच्छे से आप सभी लोग याद कर लीजिएगा, है ना। तो आंसर हमारा यहाँ पर तीसरा वाला बनेगा। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन होगा सीडीपी का। कह रहा है कि निम्न में से किसने सामान्य बुद्धि के विचार को नकारा और बुद्धि को अनेक विशिष्ट संसाधन क्रियाओं के पदों के रूप में परिभाषित किया। विकल्प क्या दिए गए हैं? साइमन, विने, हावर्ड गार्डनर या फिर स्फीयरमैन। अब सभी लोग आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर टेन के लिए। तो आंसर हमारे यहाँ पर क्या सही बनेगा? ये बन जाएगा तीसरा वाला, है ना, हावर्ड गार्डनर। तो चलिए आज की क्लास को हम यहीं तक रखते हैं। कैसी लगी आप सभी लोगों को ये क्लास, आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसी के साथ अगर आपको कहीं भी किसी क्वेश्चन में डाउट होता है या फिर मेरे से कोई मिस्टेक हो जाती है तो उसका भी जो है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट लिख सकते हैं, ठीक है ना। तो उम्मीद करते हैं आज की क्लास जो है वो आपको बहुत ही पसंद आई होगी। कुछ सेलेक्टेड क्वेश्चन है जो कि आपके हर साल पूछे गए हैं ना। और इसी के साथ एक छोटी सी मिस्टेक मेरे से हो गई थी कल की क्लास में, तो देखिए वहाँ पर आपका जो ऑप्शन रहेगा वो कोयला ही रहेगा, वो मेरे से गलती से हो गया था, ठीक है ना, तो उसके लिए सॉरी है। बाकी आगे के लिए कल फिर आप सभी लोग आइएगा सेम टाइम पे। ये जो आपकी क्लास होती है ये डेली इलेवन ए एम पे होती है, तो सभी साथियों को डेली ग्यारह बजे जुड़ जाना है, कोई भी साथी टाइम को मिस नहीं करेगा, है ना। सभी लोग टाइम से क्लास में ग्यारह बजे आ जाया करिए, है ना। तो चलिए आज की क्लास को हम यहीं पे वाइंड अप करते हैं। धन्यवाद।